डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये क्लास सेवन का हिंदी बुक है, चैप्टर थर्टीन, और इस चैप्टर का नाम है बिरसा मुंडा। तो बिरसा मुंडा हम लोग स्पेशली उसको जानते ही हैं, झारखंड के जितने भी लोग हैं उन लोग कम से कम बिरसा मुंडा को जरूर जानते हैं। बिरसा मुंडा झारखंड के सबसे महान व्यक्ति में आते हैं और इसीलिए झारखंड का निर्माण दिवस जो है इन्हीं के जन्मदिन पर हुआ है। तो आइए हम लोग इस चैप्टर को पढ़कर देखते हैं। आज भी मुंडारी आदिवासी बिरसा को भगवान के रूप में याद करते हैं। वह इतिहास का जीवित पुरुष है। तो बिरसा मुंडा के नाम के पहले भी भगवान लिखा जाता है, भगवान बिरसा मुंडा। तो जितने भी आदिवासी लोग हैं आज भी इनको अपने भगवान के रूप में याद करते हैं। बहादुर बिरसा ने भारत की आज़ादी की लड़ाई में खुलकर भाग लिया। उसने अपने देश से अंग्रेज़ों को मार भगाने का प्रण किया था। इसके लिए उसने आदिवासी युवकों का संगठन तैयार किया, उन्हें तीर और तलवार चलाने का प्रशिक्षण दिया। तो उस समय जब वे पैदा हुए थे उस समय हमारा देश गुलाम था, तो उन्होंने भी काफ़ी प्रयत्न किया हमारे देश को आज़ाद कराने के लिए। अंग्रेज़ों से काफ़ी युद्ध किया, जितना संभव हो सका उन्होंने उसके खिलाफ, अंग्रेज़ों के खिलाफ बहुत सारे लोगों को खड़ा किया, उन लोगों को प्रशिक्षण दिया युद्ध करने का, तीर चलाने का, तलवार चलाने का। अधिकतर आदिवासी लोग जो है तीर चलाने के लिए ही प्रसिद्ध हैं, वे लोग तीर चलाना जानते हैं शुरू से ही और शिकार भी क्या करते थे उसी से। तो रांची में गिरेरिया उलिहातू नामक एक छोटा सा गांव है, यहीं बिरसा का जन्म अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुआ था। उसका परिवार बहुत निर्धन था, बड़ी कठिनाई से परिवार का पालन पोषण होता था। यहाँ पे जो गांव का नाम दिया हुआ है वह रांची है, गिरेरिया उलिहातू। तो इस गांव में बिरसा मुंडा का जन्म हुआ था और यह रांची में है, तो रांची इसीलिए झारखंड का राजधानी बना हुआ है, राजधानी उसको बनाया गया है। तो उनका जन्म अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुआ था और ज़्यादातर यही देखा जाता है कि हमारे देश में आदिवासी लोग जो होते हैं निर्धन होते हैं। अब जो है उनको कुछ आरक्षण मिलने की वजह से और थोड़ा वो ऊंचाई पे उठे हुए हैं और उठ रहे हैं। तो बचपन से ही बिरसा ने अपने बहादुर पिता से तीर कमान तथा दूसरे हथियार चलाने सीख लिए थे। उसका निशाना बड़ा अचूक था। उसकी मौसी खटंगा नामक गांव में रहती थी। वहीं एक मिशनरी स्कूल में बिरसा ने अपनी शिक्षा प्रारंभ की। वो पढ़ने लिखने में बहुत रुचि लेता था, अतः दिन प्रतिदिन तरक्की करता चला गया। स्कूल से लौटकर उसे बकरी चराने जाना पड़ता था। वह जंगल में ही धरती पर लिखने का अभ्यास किया करता था। तो इस तरह से आज भी जो गरीब बच्चे हैं उसे पढ़ाई के साथ साथ घर का काम भी करना पड़ता है। तो बचपन से बिरसा मुंडा अपने बहादुर पिता, अपने पिता पिता से सीख लिए थे तीर कमान चलाना। तो जनरली जो है वो तीर कमान चलाना उन लोग को पेशे से जुड़ा हुआ था, इसीलिए उस समय के जितने भी आदिवासी बच्चे थे वो सीख लेते थे और ख़ास करके जिनमें हुनर होता था वो जल्दी सीख लेते थे। तो दूसरे हथियार भी चलाना वो सीख गए थे और काफ़ी अच्छा निशाना उनका था। वे पढ़ाई करने के लिए अपने मौसी के यहाँ चले गए। इस नाम दिया हुआ है खटंगा, एक गांव का नाम है, उसकी मौसी जहाँ रहती थी। और मिशनरी स्कूल, मतलब उस समय हमारा देश गुलाम था, तो उस समय अंग्रेज़ों के द्वारा जो स्कूल चलाया जाता था उसको मिशनरी स्कूल कहते थे और बहुत सारे आदिवासी लोग जो है उस ईसाई धर्म को अपना लेते थे, ऐसा भी हुआ है। तो स्कूल से लौटकर उसे बकरी चराने के लिए जाना पड़ता था।
तो आज भी ऐसा देखा गया है, बहुत सारे गरीब बच्चे जो है घरेलू काम करते हुए पढ़ाई करना पड़ता है तो उसकी पढ़ाई बेहतर ढंग से नहीं हो पाती है। लेकिन कुछ बच्चे जो है ज़्यादा इंटरेस्टेड रहते हैं पढ़ाई में तो फिर वो पढ़ाई भी कर लेते हैं और काम भी कर लेते हैं। अब यहाँ पे क्या हुआ कि वे धरती पे जंगल जब जाते थे तो ज़मीन पे ही लिखना शुरू कर देते थे। जो भी स्कूल से पढ़ के जाते थे, कई सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो पढ़ के जाते हैं उसको कहीं ना कहीं इधर उधर रिवाइज करने लगते हैं। एक दिन वह लिखने में इतना मग्न हो गया कि एक भेड़िया उसकी बकरियों को उठा ले गया और पता तक नहीं चला। मौसी को जब बकरियां खोने की खबर मिली तो वह आग बबूला हो गई। बिरसा को मार खानी पड़ी। दुखी होकर उसने खटंगा छोड़ दिया। अब वह अपने बड़े भाई कोमता के पास रहने लगा। तो इस तरह की घटना घटी। वे ज़मीन पे लिखने में इतना रम गए थे कि भेड़िया उनके बकरियों को कब उठा के ले गया उनको पता भी नहीं चला। जब उसकी मौसी को पता चला तो काफ़ी गुस्से में हो गई और जिसके वजह से बिरसा को पिटाई भी कर दी। तो बिरसा उस समय दुखी हो गया और अपने बड़े भाई जिसका नाम कोमता था उसके पास चला गया। तो बड़े भाई का नाम कोमता जो दिया हुआ है, एक क्वेश्चन भी आगे मिलेगा आपको, तो इस नाम को याद रखना है। आगे क्या दिया हुआ है, बिरसा को बांसुरी बजाने में बहुत आनंद आता था। उसने स्वयं ही बांसुरी बजाना सीखा था। वह जंगल में चला जाता और बांसुरी बजाने का अभ्यास करता रहता। उसकी बांसुरी की धुन सुनकर चिड़ियाँ उसके कंधे पर आ बैठती थी। वह बांसुरी बजाकर हिरणों को भी अपने निकट बुला लेता था। उसकी इस कला से गांव के लोग हैरान रह जाते थे। तो संगीत में इतनी शक्ति होती है कि वह जानवरों को, चिड़ियों को भी अपने बस में कर लेता है। इसी तरह से बिरसा को बांसुरी बजाने का बहुत ही शौक था, उसे आनंद आता था और वह बांसुरी इस तरह से बजाया करता था कि जंगल के पशु पक्षी जो है उस पर मुग्ध हो जाया करते थे और उसके पास आ जाया करते थे। पक्षियाँ उनके कंधों पे बैठ जाते थे और हिरन जो होते थे उसके सामने आ जाते थे और उसकी बांसुरी की धुन को सुनते थे। गांव के लोग भी उसके धुन को सुनकर, बांसुरी के धुन को सुनकर हैरान रह जाते थे कि इतनी सुंदर कैसे बजा लेता है। बिरसा ने गांव के एक धनी ब्राह्मण आनंद पांडे के यहाँ नौकरी कर ली। वह उनकी मन लगाकर सेवा करने लगा। आनंद पांडे भी उसे भरपूर प्यार देते थे। बिरसा फिर से मिशन स्कूल में पढ़ने लगा। अन्य मुंडा सरदारों की भांति बिरसा को भी सभी सुविधाएं मिलने लगी। अब वह गांव में आ गया और वहाँ पे रहने लगा। एक वहाँ पे धनी व्यक्ति था, ब्राह्मण, ब्राह्मण आनंद पांडे। उस गांव में एक धनी व्यक्ति रहता था आनंद पांडे, तो उसके यहाँ वह काम करने लगा और काम करने लगा, उसकी सेवा करने लगा। अब जिसके पास काम करते हैं लोग या अभी भी करते हैं तो वैसा ही काम करना चाहिए, मन लगाकर काम करना चाहिए। तो आनंद पांडे जो था वो जानता था कि ये एक अच्छा व्यक्ति है, तो इसको फिर से स्कूल में पढ़ने में लगा दिया। और फिर उसको जिस तरह से दूसरों को सुविधाएं मिला करता था स्कूल में, उस तरह से उसको भी सुविधाएं मिलने लगा। अठारह सौ उनासी ईस्वी में मुंडा लोगों ने छोटा नागपुर की ज़मीन को अपनी संपत्ति बताते हुए अंग्रेज सरकार को एक अर्जी लिखी। सरकार ने उस पर कोई निर्णय नहीं लिया। इसके विरोध स्वरूप अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में कुछ मुंडा मिशन छोड़कर बाहर आ गए। वे अपनी ज़मीन पाने के संकल्प में दृढ़ थे। इससे मिशन का फादर नाइट्रेट उनसे चिढ़ गया। वह मुंडा सरदार को धोखेबाज और ठग बताने लगा। इस बात को सुनकर बिरसा के मन को गहरी चोट लगी। उसने फादर के बारे में बुरा भला कहा। फादर जो था वो अंग्रेज़ का ही एक आदमी था और अंग्रेज़ों के बारे में ही सोचेगा। इसीलिए जब मुंडा लोग वहाँ से निकल गए तो वह उनके बारे में कुछ अंट संट कहने लगा, जैसे कि क्या उनको धोखेबाज बतलाने लगा, उसको ठग बतलाने लगा। तो इस बात को सुनकर निश्चित रूप से बिरसा को गुस्सा लगा, खराब लगा और उसने फादर के बारे में भी भला बुरा कहा, क्योंकि वो लोग छोटा नागपुर को अपना ज़मीन, अपनी संपत्ति मानते थे और उसे अंग्रेज़ों के पास एक चिट्ठी लिखा गया कि इस ज़मीन को हम लोगों के हवाले कर दिया जाए, हम लोगों को दे दिया जाए। लेकिन अंग्रेज़ सरकार ऐसा करने वाले नहीं थे, इसीलिए उन लोगों ने मिशनरी को छोड़ दिया। बिरसा की बातें सुनकर फादर अवाक रह गए। उनके मन में बिरसा के प्रति अविश्वास पैदा हो गया। एक दिन बिरसा मिशन छोड़कर बाहर आ गया। तो बिरसा के बारे में फादर जो था वो ऐसा सोच नहीं सकता था, उसे लगता था कि बिरसा ऐसा नहीं करेगा। इसीलिए बिरसा की बातें सुनकर वह अचंभित रह गया और उसके मन में बिरसा के प्रति अविश्वास पैदा हो गया कि बिरसा कुछ भी कर सकता है। तो इसीलिए बिरसा जो है वह भी उस मिशन को छोड़ दिया, क्योंकि वह जानता था हमारे देश का चीज़ ये नहीं है और इन लोग हमारे देश के बारे में, हमारे देश की भलाई नहीं सोच सकता। इसीलिए वे मिशन से बाहर आ गए। उन दिनों आदिवासियों की दशा बहुत ख़राब थी। उनके लिए भात खाना भी सपने के समान था। उनके परिवारों को कई कई दिन भूखा सोना पड़ता था। भूख और रोग से पीड़ित आदिवासी मुंडारियों की दुर्दशा देखकर बिरसा बहुत दुखी रहता था। वह उनका जीवन सुखी बनाने के उपाय सोचता रहता था। तो यह यहाँ पे जो सेंटेंस लिखा हुआ है ये बिल्कुल सही सेंटेंस है। मैंने भी यह कहानी सुना है, जैसे कि हम लोगों के यहाँ मेरे पिताजी लोग सुनाया करते थे कि उन लोग जब कभी आ, चावल, दाल, सब्जी इस तरह से ये तीन चीज़ अगर प्रोवाइड हो जाए, अगर उपलब्ध हो जाए खाने के लिए, तो उन लोग समझता था कि वह दिन त्यौहार है। बिल्कुल मैंने भी सुना है ये सब। हमारे जीवन में तो ऐसा नहीं हुआ, उम्मीद करते हैं कि ऐसा ना हो। तो ये सच्चाई है, कई की कई दिनों तक उन लोगों को भूखा रहना पड़ता था। उनकी दुर्दशा, उनकी दशा जो थी बहुत ही ख़राब थी। और बिरसा हमेशा ही सोचता रहता था कि इनके जीवन को कैसे सुखी बनाया जाए। बिरसा लोगों को अज्ञान और रूढ़ियों से छुटकारा पाने के लिए कहता था। वह लोगों को खुले आम उपदेश देता, तुम लोग अनेक देवी देवताओं को छोड़कर केवल एक भगवान सिबोंगा की पूजा करो। तो भगवान एक ही होता है, इसीलिए हम चाहे जितने भी देवी देवता की पूजा कर लें, अगर हम एक भगवान की पूजा करते हैं तो उससे भी हमें उतना ही पुण्य मिलेगा, उतना ही हमें भगवान के द्वारा जो भी मिलना है उतना ही मिलेगा। सभी जीवों पर दया करो, सभी भगवान की संतान है, शिकार मत करो, जीव हत्या पाप है, मांस खाना बंद कर दो, शराब पीना बंद कर दो, इस तरह की बातें वो बतलाया करता था। लेकिन आज भी आदिवासी लोग में शराब से ही पूजा होता और फिर शराब को प्रसाद मानकर आज भी वे लोग पीते हैं। पता नहीं ये जो रूढ़ी है, ये जो रीति है, उन लोगों का कब छूटेगा कहा नहीं जा सकता। मेरे भी कई ऐसे दोस्त थे जो आदिवासी थे और उन लोग जब भी कहानियाँ सुनाया करते थे तो शराब से पूजा करने के बारे में सुनाया करते थे। तो आज तक ये चलते आ रहा है, शायद कभी बदले।
और शराब पीना छोड़ दो, रोगियों की सेवा करो। बिरसा के समर्थकों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ने लगी। लोग उसके इशारे पर मर मिटने को तैयार रहते थे। तो इस तरह की कई सारी बातें बिरसा बतलाया करता था सबको, लेकिन बिरसा जब तक था तब तक लोग उसके बताए हुए रास्ते पर चलते रहे। लेकिन जैसे ही बिरसा पकड़ा गया फिर वही रीतियाँ उन लोगों को फिर से जकड़ ली और पता नहीं कब तक उनको जकड़े रखेगी। उसने अंग्रेज़ों का सामना करने के लिए कई स्थानों पर जमकर लड़ाई की। जब उसने देखा कि अब और अधिक सामना करना कठिन है तो वह पत्नी के साथ जंगल में छिप गया। किसी ने अंग्रेज़ों को इसकी खबर कर दी और बिरसा पकड़ा गया। तो बहुत बड़ी बात यही हुआ करता था, पुराने ज़माने से चल रहा है कि घर की भेदी लंका ढाए। तो वही चीज़ अंग्रेज़ जानते थे कि कोई ना कोई इंडियन जो है उसके पैसे के आगे कोई लालची इंसान जो है झुकेगा ही, कोई इसके बारे में खबर देगा ही। इसीलिए उन लोग किसी भी व्यक्ति को बहुत ज़्यादा धन दे दिया करते थे और उसको पूछते थे कि बतलाओ आदमी कहाँ छुपा हुआ है, और कोई ना कोई आदमी जो है लालच में आ जाता था। तो इसी तरह से कोई आदमी उसको खबर दे दिया, अंग्रेज़ों को खबर दिया कि बिरसा यहाँ पे छुपा हुआ है और बिरसा पकड़ा जाता है। बिरसा के हाथों में हथकड़ियाँ थी, दोनों ओर सिपाही चल रहे थे। बिरसा धोती पहने हुए थे, शेष बदन नंगा था, पर सिर पर पगड़ी थी। रास्ते में मुंडा लोग खड़े थे, मुंडा स्त्रियाँ छाती पीट रही थी। उसके पकड़े जाने पर सारे छोटा नागपुर क्षेत्र में तहलका मच गया था। अब लोगों में काफ़ी जागृति आ चुकी थी। मुंडारियों को काबू करना अंग्रेज़ों के लिए भारी पड़ता जा रहा था। तो अंततः बिरसा पकड़ा गया और उसको हथकड़ी लगाकर ले जाया जा रहा था। तो आदिवासी लोग अक्सर वो नंगा बदन ही रहते हैं, धोती पहने हुए थे और सर पे पगड़ी बांधे हुए थे। तो उनका उम्र जो है काफ़ी नहीं हुआ था, काफ़ी कम उम्र में ही उनकी मृत्यु हो जाती है। तो लोग अब जागरूक होने लगे थे, लेकिन फिर भी काफ़ी समय तक हमारा देश उसके बाद भी गुलाम रहा। नौ जून उन्नीस सौ, नौ जून उन्नीस सौ को रांची जेल में खून की उल्टी करते हुए बिरसा की मृत्यु हो गई। उस समय हमारे देश में कोई रोग फैला हुआ था, जो रोग बिरसा को पकड़ लेता है और उस समय उसका इलाज नहीं निकला हुआ था, जिसके कारण बिरसा को उसका दौरा पड़ा और उसका ज़्यादा इफेक्ट हो गया। तो उसके बाद जो है बिरसा की मृत्यु हो जाता है। बिरसा के बारे में आप डिटेल से पढ़कर इनकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और कैसे इसकी मृत्यु हुई वो पता चलेगा आपको। और वे काफ़ी उम्र, कम उम्र के थे और कम उम्र में ही इतना महान बन गए और इस तरह का कार्य करके। तो हमें उनके बताए रास्ते पे चलना चाहिए और हमें अपने देश के लिए कुछ करना चाहिए। तो आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। सबसे पहले शब्दार्थ यहाँ दिया हुआ है, जो कि हिंदी और इंग्लिश में दोनों में दिया रहता है। इसको ज़रूर कम से कम एक दो बार पढ़ें ध्यानपूर्वक। और यहाँ पे इस चैप्टर का क्वेश्चंस दिया हुआ है, जो इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। तो काफ़ी सारा क्वेश्चन दिया हुआ है और सोचो और बताओ। इसमें कुछ दिया हुआ है कि बिरसा मुंडा का जीवन हमें क्या शिक्षा देता है। मुंडा स्त्रियां छाती पीट रही थी तो क्यों ऐसा कर रही थी। बिरसा का परिवार बहुत बेस था। बिरसा का परिवार यहाँ पे हो जाएगा, बिरसा का परिवार बहुत निर्धन था। बिरसा का निशाना बड़ा अचूक था। बिरसा जंगल में देश पर ही लिखते, लिखने का अभ्यास करता था। तो धरती पर लिखने का अभ्यास करता था। बिरसा के बड़े भाई का नाम कोमता था। बिरसा देश में फिर पढ़ने लगे। यहाँ पे हो जाएगा मिशन स्कूल में, बिरसा मिशन स्कूल में फिर पढ़ने लगे। और इसके आगे क्या दिया हुआ है, बिरसा ने बहादुर पिता से विशेषण विशेष छांट कर लिखो। तो ये ग्रामर से, हिंदी व्याकरण से क्वेश्चन दिया हुआ है, तो आप इसको स्वयं कर सकते हैं। और यहाँ पे भाववाचक संज्ञा दिया हुआ है, तो भूखा का भूख, ऊंचा का ऊंचाई, इस तरह से दिया हुआ है। और यहाँ पे दिया हुआ है मुहावरे दिया हुआ है, इसको अपने शब्दों, उस, अपने वाक्यों में प्रयोग करने के लिए, वाक्य बनाने के लिए कह रहा है इसको। और लास्ट में यहाँ पे दिया हुआ है अ उपसर्ग लगाकर अचूक शब्द बनाया गया है, अचूक। तो इसी प्रकार अ उपसर्ग लगाकर पांच अन्य शब्द लिखो। तो इस तरह के शब्द लिखे जा सकते हैं अ लगाकर। यहाँ पे योग्यता विस्तार में विद्यार्थियों को स्वयं करने के लिए कहा जा रहा है, जैसे कि आदिवासियों के जीवन के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करो। तो आदिवासी किस तरह से जीवन जीते हैं और किस तरह से वे उसका रहन सहन होता है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए कह रहा है। इसके बाद बिरसा मुंडा पर एक संक्षिप्त निबंध लिखो। तो बिरसा मुंडा पर निबंध आपको इसके कई सारे इस तरह के बुक मिल सकते हैं, या फिर आप आजकल ज़्यादातर बच्चे जो है इंटरनेट पे सर्च करके पता कर सकते हैं। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दे देता हूँ। चैप्टर थर्टीन का ये आंसर है, मुंडारी आदिवासी बिरसा को किस रूप में याद करते हैं? मुंडारी आदिवासी बिरसा को भगवान के रूप में याद करते हैं। भारत की आज़ादी में बिरसा का क्या योगदान है? भारत की आज़ादी में बिरसा का अतुलनीय योगदान है। उसने अपने देश से अंग्रेजों को मार भगाने का प्रण किया था। इसके लिए उसने आदिवासी युवकों का संगठन तैयार किया, उन्हें तीर और तलवार चलाने का प्रशिक्षण दिया। बिरसा का जन्म कब और कहाँ हुआ? बिरसा का जन्म अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में रांची के गिरेरिया उलीहातू नामक गांव में हुआ। बिरसा का बचपन कैसा बीता? बचपन से ही बिरसा अपने पिता से तीर कमान तथा दूसरे हथियार चलाना सीख लिए थे। उसकी प्रारंभिक शिक्षा उसके मौसी के घर एक मिशनरी स्कूल में प्रारंभ हुई। वह पढ़ने लिखने में बहुत तेज था। स्कूल से लौटकर उसे बकरी चराने जाना पड़ता था। उस घटना का उल्लेख करो जिसके कारण बिरसा को मौसी की मार खानी पड़ी। बकरियां चराते समय बिरसा प्रायः जमीन पर कुछ न कुछ लिखता रहता था। एक दिन लिखने में वह इतना मग्न हो गया कि भेड़िया उसके बकरियों को ले गया और उसे कुछ पता भी नहीं चला। बकरियां खोने के कारण बिरसा को मौसी की मार खानी पड़ी। गांव के लोग बिरसा की किस कला से हैरान रह जाते थे? गांव के लोग बिरसा के बांसुरी बजाने की कला से हैरान रह जाते थे। आनंद पांडे कौन थे? बिरसा से उनका क्या संबंध था? आनंद पांडे बिरसा के गांव के एक धनी ब्राह्मण थे। बिरसा उसके यहाँ नौकरी करता था। वह बिरसा का मालिक था।
अठारह सौ उनासी ईस्वी में मुंडा लोगों ने किससे क्या मांग की? अठारह सौ उनासी ईस्वी में मुंडा लोगों ने अंग्रेज सरकार से छोटा नागपुर की जमीन की मांग की। फादर के मन में बिरसा के प्रति अविश्वास क्यों उत्पन्न हो गया? छोटा नागपुर की जमीन की मांग के विरोध स्वरूप में कुछ मुंडा ने मिशन छोड़ दिया। फादर उन लोगों से चिढ़कर उसे धोखेबाज और ठग कहने लगा। बिरसा ने भी फादर के बारे में भला बुरा कहा। बिरसा की बातें सुनकर फादर के मन में उसके प्रति अविश्वास पैदा हो गया। बिरसा ने लोगों को क्या उपदेश दिए? बिरसा ने लोगों को उपदेश दिए कि तुम लोग अनेक देवी देवताओं को छोड़कर केवल एक भगवान की पूजा करो, सभी जीवों पर दया करो, मांस खाना और शराब पीना छोड़ दो, रोगियों की सेवा करो। बिरसा किस प्रकार पकड़ा गया, उसकी मृत्यु कब और कैसे हुई? बिरसा अंग्रेजों से सामना न कर पाने की स्थिति में जंगल में छिप गया। किसी ने इसकी खबर अंग्रेजों को दे दी और वह पकड़ा गया। 9 जून 1900 को रांची के जेल में खून की उल्टी करते हुए उसकी मृत्यु हो गई। क्वेश्चन नंबर थ्री, सोचो और बताओ, बिरसा मुंडा का जीवन हमें क्या शिक्षा देता है? बिरसा के संघर्षपूर्ण जीवन से हमें यह शिक्षा मिलता है कि अपने अधिकारों को पाने के लिए हर संभव प्रयास करते रहना चाहिए। मुंडा स्त्रियां छाती पीट रही थी, क्यों? जब बिरसा मुंडा पकड़ा गया और अंग्रेज पकड़कर उसे ले जा रहे थे, तब मुंडा स्त्रियां छाती पीटकर विलाप कर रही थी, क्योंकि वे बिरसा को अपना भगवान मानते थे। क्वेश्चन नंबर फाइव, भाषा अध्ययन, जहाँ पे हिंदी व्याकरण का क्वेश्चन दिया हुआ रहता है। क्वेश्चन नंबर थ्री, और इसमें मुहावरे का वाक्य बनाने के लिए कहा गया है। मग्न होना, किसी कार्य में पूरी तरह डूब जाना। बच्चे खेलने में इतने मग्न थे कि कब शाम हो गई पता ही नहीं चला। इसके आगे दिया हुआ है हैरान रह जाना, हक्का बक्का रह जाना। श्याम अपने घर में पुलिस आता देख हैरान रह गया। संकल्प करना, उत्तरदायित्व लेना। रोहित ने अपने गांव को विकसित करने का संकल्प किया। मर मिटने को तैयार रहना, सब कुछ गंवाने को तत्पर होना। भारतीय जवान मर मिटने को तैयार रहते हैं। तहलका मच जाना, खलबली मच जाना। गोलियां चलते ही बाजार में तहलका मच गई। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर हमारा वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगली वीडियो में चलते हैं। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।